दोस्तों स्वागत है आपके चैनल Rajiv competitiveclasses में। दोस्तों आइए class 9th का maths का एक्सरसाइज 10.5 का क्वेश्चन नंबर 1 आज सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन है कि in figure 10.36, 10.36 figure A B and C, A B and C, A B C are 3 point, 1 point, 2 point, 3 point on a circle with centre O, centre O यहाँ पर है, ठीक, that such that, uh, angle B O C is equal to 30 degree and angle AOB is equal to 60 degree. If D is a point and D is a point, uh, on the circle on other than the arc ABC, find angle ADC. तो angle ADC को फाइंड करने का रहा है, तो हम करेंगे क्या, सबसे पहले हम यहाँ पर देख लेंगे कि देखिए सबसे पहले ये बड़ा, अ, 60 डिग्री का है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे कि angle A O B, angle A O B है, एंगल ए और ओ बी कितना है 60 डिग्री का, तो हम 60 डिग्री प्लस में angle B O C, B O C, B O C तो कितना है 30 डिग्री, डिग्री का, is equal to angle A O C, ठीक है। एंगल ए ओ सी किस पर बन रहा है ये एंगल, तो एंगल ए ओ सी पर बन रहा है 60 डिग्री और 30 डिग्री, तो हम ये लिख देंगे। अब एंगल ए ओ सी कितना का है, 60 डिग्री का है, ए ओ बी, अ, एंगल कितने का है, 60 डिग्री का है, फिर plus B O C angle कितने का है, 30 डिग्री का है, is equal to, is equal to दोनों को जोड़ने के बाद आता है 90 डिग्री, तो यहाँ पर भी एक 90 डिग्री का बना रहा है ना, यहाँ पर 90 डिग्री बन जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ पर कितने एंगल हैं, एक और दो, दो एंगल है तो 2 लिखेंगे, 2 एंगल, फिर एंगल ए डी सी, यानी हमको फाइंड क्या कर, कहने का रहा है, तो ए डी सी, तो A D C, A D C is equal to A O C, A O C, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर ये किससे बना, तो ये बनेगा आपका थ्योरम 10.8 से, जी हाँ 10.8 से, यानी एंगल सबटेंड से बनेगा। तो हम यहाँ पर लिख देंगे कि angle subtend by an arc at the centre is double, double to the angle subtend by arc on any point of the circle. तो ये आपका इस तरह से हो जाएगा। इसका मतलब है कि, अ, वृत्त के किसी बिंदु यानी सर्कल का कोई भी पॉइंट पर अगर हम आर्क, आर्क द्वारा अंतरिक्त कोण यानी, अ, आर्क द्वारा कोई एंगल, अ, के केंद्र पर एक चाप द्वारा अंतरित कोण, तो यही है।